Okay, now we start logarithm function. Logarithm function की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और सीखने की कोशिश करते हैं कि what is logarithm functions. Logarithms, इसको शॉर्ट में लॉग बोला जाता है, शुरू के तीन, अ, अल्फाबेट ले लिए जाते हैं, ठीक है। इसको शॉर्ट में बोला जाता है लॉग फंक्शन, ठीक है। तो अब से हम लोग यूज करेंगे लॉग, यूज करेंगे लॉग, लेकिन इसका फुल नेम जो है वो क्या है, लॉगरिदम्स है, ठीक है। आप समझ गए। अच्छा, अब लॉग के लिए सबसे पहले हम लोग ओवरव्यू लेते हैं EXPONENTIAL फंक्शन का, थोड़ा सा ओवरव्यू लेते हैं कि भाई, अ, EXPONENTIAL फंक्शन जो हमने पढ़ा है उसका थोड़ा सा ओवरव्यू लेके देखते हैं और वहीं से हम लोग जो है कनेक्ट करेंगे LOGARITHM फंक्शन को, ठीक है। ओके, EXPONENTIAL फंक्शन में जो फंक्शन होता था वो होगा y बराबर a की पावर x, ठीक है। आपको पता है ये बेस होता है, ठीक है, ये पावर या एक्सपोनेंट या इंडेक्स इसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे? इसका नाम, अ, मतलब इसको शॉर्ट में मतलब बोला जाता है पावर, ठीक है। इसका एक नाम पावर भी है। इसको हम लोग एक्सपोनेंट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक्सपोनेंट, ठीक है। और इसको इंडेक्स भी बोला जाता है, इंडेक्स, ठीक है। लेकिन आप लोग जो बचपन से पढ़ते आ रहे हो उसको पावर बोलते हो, पावर, ठीक है। लेकिन इसके तीन, दो नाम और हैं, क्या एक्सपोनेंट भी बोल सकते हैं इसको, इंडेक्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। और ये जो हमारा होता है ये हमारा रिजल्ट होता है, यानी कि ये आउटपुट होता है, या इसको बोल सकते हैं हम कि ये डिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है। तो हम इसको फाइनल रिजल्ट बोलते हैं। ये क्या है हमारा, ये रिजल्ट है, ठीक है। अब इसको और समझने की कोशिश करते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू। जैसे कि ये एक टाइम मशीन है, ठीक है, ये एक टाइम मशीन है जिसका ग्रोथ रेट हमने सेट कर दिया कि भाई इसका ग्रोथ रेट जो है वो 10 है। इसका मतलब समझिए कि इसका ग्रोथ रेट का मतलब क्या हुआ कि जैसे ही आप इस मशीन में इंटर करें, जैसे ही आप इस टाइम मशीन में इंटर करें, इसने आपको 10 दिन आगे भेज दिया, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है। तो ग्रोथ रेट का मतलब हम यहां पे ये डिफाइन कर रहे हैं कि जैसे ही आप इसके अंदर गए, ठीक है, जैसे ही आप इस मशीन के अंदर गए तो इसका ग्रोथ रेट 10 है, इसका मतलब इसने आपको 10 दिन आगे भेज दिया, ठीक है, ठीक है, इतनी बात क्लियर। अगर यहां पे 9 होता तो 9 दिन आगे भेजता, अगर यहां पे 12 होता तो 12 दिन आगे भेजता, यानी कि हर टाइम मशीन का ग्रोथ रेट अलग-अलग हो सकता है। हाँ बिल्कुल हो सकता है। तो बताइए, एक टाइम मशीन दूसरी है जिसका ग्रोथ रेट 20 दिन है, तो इसका मतलब क्या है कि ये टाइम मशीन आपको 20 दिन आगे भेज रही है। क्या है? 20 दिन आगे भेज रही है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई, तो इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। <clears throat> दूसरी बात यह है, इसको हम बोल रहे हैं ग्रोथ रेट और इसको EXPONENTIAL फंक्शन से कनेक्ट कर रहे हैं, तो इसको हमने बोला बेस। क्या बोला? इसको हमने बोला बेस, ठीक है।
दूसरी बात यह है कि अगर हम इस टाइम मशीन में जो ग्रोथ रेट है उसके टाइम को, यानी कि उसके टाइम को इंक्रीज कर दें, उसके टाइम का मतलब क्या हुआ सर, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूं मैं। जैसे मान लीजिए हमने कहा टेन की पावर टू, ठीक है, तो ये टेन की पावर वन भी हो सकता है, ग्रोथ रेट कितना है टेन, और ये कितना है, ये इतने टाइम्स को ग्रोथ रेट को इंक्रीज कर दिया गया है। नहीं समझ में आई बात। मैंने क्या कहा, मैंने क्या कहा, ये क्या है, ये टू क्या है, ये है टाइम इंटरवल, टाइम इंटरवल कि भाई इस टाइम इंटरवल पे इतना ग्रोथ रेट इंक्रीज कर दिया गया। आपको समझ में आ रही बात? तो ये जो टू है ये इंडिपेंडेंट है भाई, हम यहां पे वन भी कर सकते हैं, टू भी कर सकते हैं, हंड्रेड भी कर सकते हैं, हम कितने भी गुना इसका टाइम इंटरवल बढ़ा सकते हैं। इतनी बात क्लियर है? तो इसको हमने बोला, मान लीजिए यहां पे टू है, ये क्या है, ये टाइम इंटरवल है, इसको हमने बोल दिया टाइम, ठीक है। अब जो इसका फाइनल रिजल्ट आएगा वो डिपेंड करता है इस टू पे, वो डिपेंड करता है इस थ्री पे। जैसे आप थ्री रखोगे तो वन थाउजेंड हो जाएगा, जैसे आप फोर रखोगे तो टेन थाउजेंड हो जाएगा, जैसे आप फाइव रखोगे तो वन लाख हो जाएगा। तो ये डिपेंड करता है इस, इस टू पे, इस टू पे, इस टाइम पे डिपेंड करता है, और इस टाइम को हम बोलते हैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल। आपको पता चल गया कि एक्सपोनेंशियल फंक्शन से मैं इसको पूरा कनेक्ट कर रहा हूं। अब देखिएगा ध्यान से, इसको हमने बोला है, इसको क्या बोला हमने, इसको हमने बोला है, अ, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। अब बताइए डिपेंडेंट वेरिएबल क्या है, जो इसका रिजल्ट होगा, जैसे मान लीजिए इसका रिजल्ट कितना आया, हंड्रेड आया, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, इस टाइम मशीन में आप गए जिसका ग्रोथ रेट टेन है, जिसका टाइम इंटरवल टू है, मतलब समझ गए, टाइम इंटरवल टू का मतलब समझ गए। अच्छा, अब उसके बाद जो फाइनल रिजल्ट आया है वो क्या है, वो हंड्रेड है। इसका मतलब इस टाइम मशीन में अगर टाइम इंटरवल टू है, ग्रोथ रेट टू है, जैसे ही आप इंटर करोगे ये आपको सौ दिन आगे भेज देगा। बात क्लियर हो गई, बात क्लियर हो गई। तो फाइनल रिजल्ट कितना आया, हंड्रेड आया। अब यहां पे टाइम इंटरवल तीन कर देंगे तो आपको कितने दिन आगे पहुंचा देगा, आपको फाइनल रिजल्ट देगा हजार। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अच्छा, अब यहां पे ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल है टाइम, ये इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। और ये वाला जो है ये क्या है, वाई, और ये क्या है, वाई, ये एक्स था, ये वाई है, इसको क्या बोलेंगे, ये क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल है, डिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है, ये डिपेंडेंट वेरिएबल है, ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। अब आप देखिएगा बहुत ध्यान से कि सबसे पहले हमने बेस को लिया, फिर हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल के पास गए, क्या है इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ये है, ठीक है, और फिर जो हमें रिजल्ट मिला वो हमें मिला ये, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस आया है इस प्रोसेस को आप बोल रहे हो EXPONENTIAL फंक्शन। क्या बोल रहे हो आप? EXPONENTIAL फंक्शन बोल रहे हो कि भैया हम बेस के पास गए, सबसे पहले बेस की रिक्वायरमेंट है, उसके बाद हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल के पास गए और इंडिपेंडेंट वेरिएबल पे डिपेंड करता है डिपेंडेंट वेरिएबल, तो फिर डिपेंडेंट वेरिएबल के पास गए। तो ये प्रोसेस है, इस प्रोसेस को हम क्या बोल रहे हैं? इस प्रोसेस को हम बोल रहे हैं EXPONENTIAL फंक्शन। हमने कहा जस्ट इसका अपोजिट, अपोजिट को हम लोग मैथमेटिक्स की लैंग्वेज बोलते हैं इनवर्स। क्या बोलते हैं? इनवर्स। तो इसका इनवर्स फंक्शन जो होगा वो आपका लॉग फंक्शन होगा। क्या होगा? लॉग फंक्शन होगा। अब आप बताओ इसका इनवर्स फंक्शन का मतलब क्या है? बेस तो रिक्वायरमेंट है, ठीक है। अब अब अगर हम रिजल्ट पता चल जाए हमें, ठीक है, और रिजल्ट पता करने के बाद हमसे कहते हैं टाइम बता दो, तो बताओ आप ऐसे जाओगे? हाँ ऐसे जाएंगे। तो ऐसे जाने को बोलते हैं, ऐसे जाने को बोलते हैं अगर ये फंक्शन EXPONENTIAL फंक्शन है, ठीक है, तो ये वाला जो फंक्शन होगा ये आपका लॉग फंक्शन होगा। क्या होगा? लॉग फंक्शन। इसमें क्या होता है बेटा, ध्यान से सुनिएगा, इसमें क्या होता है, आपको बेस गिवन होगा, इसमें क्या होगा, ये जो रिजल्ट होगा ये आपको गिवन होगा और आपको निकालना क्या होगा, आपको निकालना होगा कि भाई कितने टाइम आपने ग्रोथ रेट बढ़ाया है, कितने टाइम आपने ग्रोथ रेट बढ़ाया है कि आपको फाइनल रिजल्ट ये मिला है, ठीक है, बात समझ में आ रही है? ओके। अब लॉग फंक्शन का रिप्रेजेंटेशन जो होता है वो कैसे करते हैं वो देख लीजिए, ठीक है। लॉग फंक्शन का रिप्रेजेंटेशन अब मैं आपको बताता हूं कि लॉग फंक्शन को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। ये बात समझ में आ गई कि लॉग फंक्शन क्या होता है, ठीक है, क्या होता है, EXPONENTIAL फंक्शन का रिवर्स फंक्शन होता है, यहां बोल सकते हैं इनवर्स फंक्शन होता है, मैथमेटिक्स की लैंग्वेज में इनवर्स फंक्शन होता है, ठीक है, इनवर्स फंक्शन होता है। अब आप देखिए रिप्रेजेंट करने का तरीका यह है, L O G log, log का फंक्शन है तो लॉग का नाम होगा, तो यहां हमने कहा एल ओ जी लॉग, ठीक है। उसके बाद यहां पे इसके बेस में जो बेस वहां पे ए था, यहां पर भी बेस ए ही रहेगा, इन दोनों बेस में कोई चेंज नहीं। आपने देखा था यहां पर भी बेस 10 था और वापस आने में भी बेस 10 था, ठीक है, तो बेस में कोई चेंज नहीं। अगर हम यहां पे बेस 12 लेते तो यहां पे 12 होता, 13 लेते तो 13 होता, तो बेस में कोई चेंज नहीं है। यानी कि जो EXPONENTIAL फंक्शन का बेस था और उसको हम सपोज करके जो फंक्शन कर रहे थे, EXPONENTIAL फंक्शन का जो आंसर निकाल रहे थे, उसमें जो बेस है, अगर आपको LOGARITHMIC फंक्शन लगाना है तो बेस चेंज नहीं होता है। बात समझ में आ रही है, बेस चेंज नहीं होता है। अच्छा, अब यहां पे जो x है, यहां पे जो x है वो वहां पे क्या था, वो वहां पे y था। क्यों समझ में नहीं आई ये बात, समझ में नहीं आई सर मेरे। देखिए है क्या, हमने बताया था आपको कि सबसे पहले हम लोग कहां गए थे, सबसे पहले हम लोग बेस पे गए, EXPONENTIAL फंक्शन की मैं बात कर रहा हूं। फिर हम लोग गए इंडिपेंडेंट वेरिएबल यानी कि x पे गए, और x हमारा क्या था, वो टाइम था, ठीक है, x हमारा क्या था, टाइम था। फिर उसके बाद हम कहां गए थे, हमें फाइनल रिजल्ट मिला था। ये EXPONENTIAL फंक्शन था। क्या था ये, ये EXPONENTIAL फंक्शन था। हमने बताया आपको अगर आप यहां से इनवर्स मारोगे। इनवर्स का मतलब क्या है, आप पहले बेस पे गए, बेस पे गए, आपको रिजल्ट दे दिया गया, रिजल्ट दे दिया गया, ठीक है, और आपसे फाइंड आउट करवा रहा है टाइम, ठीक है। तो अब बताओ यहां पे जो रिजल्ट आएगा उसी हिसाब से तो टाइम आएगा, यानी कि बीच वाला जो भी होता है वो हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है। यहां पे बीच में क्या है, टाइम, यहां पे बीच में क्या है, रिजल्ट, यहां पे बीच में क्या है, रिजल्ट। यानी कि जो इसका वाई था, जो इसका y था EXPONENTIAL का, ये हमारे लिए काम कर रहा है LOGARITHMIC के लिए x। यानी कि इसका मतलब ये हुआ सर कि EXPONENTIAL फंक्शन का जो डिपेंडेंट वेरिएबल था अब वो LOGARITHMIC फंक्शन का इंडिपेंडेंट वेरिएबल बन चुका है। और इंडिपेंडेंट वेरिएबल को लिखने का तरीका क्या है, उसको हम लोग x से रिप्रेजेंट करते हैं। तो बताइए ये जो x है ये क्या है, ये EXPONENTIAL फंक्शन का y है, ये EXPONENTIAL फंक्शन का रिजल्ट है। बात समझ में आ रही है। और जो एक LOGARITHMIC का y होगा वो EXPONENTIAL फंक्शन का इनपुट होगा, यानी कि ये x होगा, ठीक है। तो ये बताइए क्या हो जाएगा, इज इक्वल टू y। ये इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका है, ये इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका है कि y, y बराबर लॉग, पढ़ते कैसे हैं, y बराबर लॉग x बेस a, ठीक है, y बराबर log x बेस a पढ़ते हैं। X क्या है, व्हाट इज x, इसमें लॉग को बोला गया कि भाई सबके अलग-अलग चीजें, मतलब अलग-अलग ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, ये डिपेंडेंट वेरिएबल है, तो हम इसको बोलते हैं लॉग में, इसको बोलते हैं लॉग का नंबर। क्या बोलते हैं, लॉग का नंबर, ठीक है, लॉग का नंबर बोलते हैं, इसको बेस बोलते हैं और इसको रिजल्ट बोलते हैं, ठीक है, इसको हम लोग रिजल्ट बोलते हैं। क्लियर है, एकदम क्लियर है। अब आप चलिए कुछ एग्जांपल्स लेके आपको समझाता हूं। जैसे कि EXPONENTIAL फंक्शन अगर हम लें y बराबर टू की पावर x, ठीक है, तो x की वैल्यू अगर हम यहां पे पुट करेंगे, मान लीजिए फाइव पुट करा, ठीक है, x की वैल्यू फाइव पुट करा, तो हमें y की वैल्यू कितनी मिलेगी, टू की पावर फाइव, यानी कि two into two into two into two into two, यानी कि थर्टी टू, ठीक है। तो y की वैल्यू कितनी आ रही है, y की वैल्यू थर्टी, थर्टी टू आ रही है। Y क्या है, EXPONENTIAL फंक्शन का रिजल्ट है। तो ये बताइए LOGARITHMIC फंक्शन का क्या होगा, इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा, x होगा। तो बात समझ में आ रही है, एकदम क्लियर है। तो इसका मतलब क्या है, log a अगर हम यहां पे रखेंगे थर्टी टू तो हमें मिलेगा फाइव। बात क्लियर हुई, बात क्लियर हो गई, एकदम एकदम क्लियर है। यहां पे बेस क्या है, यहां पे बेस कितना है, टू है, तो हम यहां पे बेस क्या कर लेंगे, टू कर लेंगे बेस, ठीक है। यहां पे बेस क्या कर लेंगे हम लोग, यहां पे हम लोग बेस कर लेंगे टू, ओके। तो यहां पे बेस टू हो गया, ठीक है। तो जो बेस होगा वो बेस रखना है, जो रिजल्ट होगा वो इसका इनपुट होगा, जो EXPONENTIAL फंक्शन का रिजल्ट होगा वो इसका इनपुट होगा, जो EXPONENTIAL फंक्शन का इनपुट होगा वो इसका आउटपुट होगा। बात समझ में आ रही है, एकदम क्लियर।